हेलो प्रेंड हमारी यूटूब चैनल में आपका भहुत होगत है आज गजर पांक बनाने शखाऊंगा इसी परकार से गजर पांक आप अपने घर पे भी बना सकते हो यह हमने 20 किलो दूद लिया है हम 20 किलो दूद की गजर पांक बना के दिखाएंगे आपको 20 किलो दूद है जो कि हमारे 10 किलो दूद की गजर लग रहे हैं पर जो कि हमने फिका मावा निकालना है हम इसे मावा बोल सकते हैं या खोवा बोल सकते हैं फिका खोवा निकालना है फिका खोवा इसलिए निकाला जाते हैं ताकि हम गजर पांक की उसमें छिटे नहीं लगते इसलिए हम 10 किलो का यानि की आद्धा का अंबाव निकाल लेते हैं हमने 10 किलो का मावा यहाँ पर तयार कर लिया अब हम गाजर की तयारी करेंगे जो अमारी गाजर है उसको ग्राइंडर करवा रहे हैं या आप अपने गियाकस या कदूकस से भी उसको तियार करवा लेजी या हमारी गाजर लक्षेदार बिल्कुल तियार हो रही है इसी परकार से आप भी अपने गाजर को ग्राइंडर करवा सकते हो या लक्षेदार गियाकस में भी कर सकते हो अब हम आगे का प्रोसेशर बताएंगी हमारी गाजर कंप्लीट होने वाली है जो हमारा मावा था उसको हमने निकाल दिया एक प्रांथ के अंदर अब हम दूद और गाजर को कडाई के अंदर डाल देंगी यह हमारी गाजर और दूद कडाई के अंदर डाल गए हम अब हम इसकी अच्छी तरह से शिकाई करेंगे हमारी शिकाई ताकि अब जो अमारी गाजर और दूद है इसके अंदर एवी आँचे यूज कर सकते हैं बहुत ज़्यादा आँचे यूज कर सकते हैं कोई दिक्त नहीं है तब भी हमारा मावा या फिर गाजर पांक का गान जो लग रहा है वो टाइट हो जाता है तब निचे दागी होने का खत्रा है अब हम इसको अराम राम से इला सकते हैं और इसकी आँच भी फुल स्पीड से रख सकते हैं हमारी बठी सोगी सो फुल स्पीड चल रही है और पल्टा भी साथ की साथ है चल रहा है कुछी बार में ये तियार हो जाएगी आपको 20-25-25 मिल्ट के गैप पर ये वीडियो में दिखा रहा हूं आपको ताकि ये वीडियो हम बड़ी बनाएंगे तो काफी लंबी हो जाएगी इसलिए थोड़ी वीडियो स्कीप करने होती है लाइप प्रूप्त में दिखा निक सकता 4-5 गंटे की वीडियो बन जाती है ये हमारी गाजर की गाने ही बिल्कुल तेयार हो गई है मैं इसको निकाल के भी दिखाऊँगा ताकि समझा जाए ये हमारी निकाल के दिखा दी गाजर अब हम इसको कडाई में डाल लिया और खो अब इसके साथ में डाल लिया और इसके अंदर एक किलो घी डाल लिया यानि कि 10 किलो दूद और पांच किलो गाजर 500 गी डलता है इसलिए हमने 20 किलो दूद के अंदर एक किलो घी डाल लिया अब हम इसकी शिकाई कर रहे हैं अच्छी तरह से अब जो शिकाई चल रही है शिकाई के टेम आपने ये दियान रखना है गज़र की जो शिकाई है उसमें आज बहुत धीमी यूज़ करेंगे ताकि ये अमारी जो नीचे से तली है वो फुकने लग जाती है और शिकाई नहीं होती इसलिए हम धिमी धिमी आच में मिठी मिठी आच में बिल्कुल अच्छी तरह से इसकी शिकाई कर लेंगे जो कि हमारी अब शिकाई चल रही है आप देख रहे हो वीडियो मा आद आद गंटे की स्कीप करके दिखा रहा हूँ लग बग ये एक गंटे की शिकाई हो चुकी है शिकाई के अंदर ये मान के चलो जी आप तेड़ गंटा लग बग लग जाता है इसलिए आप बिल्कुल प्यार से शेखना है कोई जल्दवाजी नहीं करना है ये हमारी शिकाई बिल्कुल कंप्लीट हो गई है कुछी मिन्टों में या पांच चेयर मिन्टों में हमारी कंप्लीट शिकाई हो जाएगी उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा हमने क्या क्या करना है वीडियो कौन तक देके ताकि आपको अच्छी तरह समझा जाए इसमे आपको दिखा रहा हूं लाइव अच्छी तरह से देखना आपको ये हमारी शिकाई हो जाने के बाद में हमने इसको निकाल लिया है अब हम इसको सभी को निकाल देंगे बार अब हम 15 से 20 मिन्टे इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे तब हमारे गुन गुना जो ओजाएगा नहीं तो बहुत काफी ताता होता है नहीं ठंडा होता है ये गुन गुने बोलते हैं ताकि ज़्यादा गर्म से हमारी बुरा इसमें पिंगल जाएगी पानी छोड़ने लग जाएगी ठंडा होने के बाद में हम इसके अंदर बुरा मिलते हैं आप ये देख लीजिए हमारी ये बिल्कुल ठंडा हो गया है थोड़ा थोड़ा नुआ है और काफी सर्दी का टाइम है इसलिए आपको बाफ दिखाई दे रही है आपर अब ये ज़्यादा गर्म नहीं है गुन गुना मान के चलो आप अब हम इसके अंदर बुरा डालेंगे वो भी च्छनली से चान के आपको ये द्यान देना है ताक इसमें करकराट के मातरा जाती है जो चिनी सी आती है और खांडे उसको चान के जरूर गेरना अपने बुरा को अब हमने इसके अंदर बुरा शान ली और जो काजू बदाम है इसके अंदर हमने डाल दिये अब हम इसको अच्छी तरह ऐसे मिला लेंगे मिला देने के बाद म अबने यही दियान रखना है यह खासियत है कि अपनी गर्म में ही डालना एक तो गर्म में आप डालोगे तो वो पानीसा बन जाएगा दूसरी यह खासियत है कि अब जो अमारी गाजर ठाक मांग लगा द से परन औक बेकर उपरहिए अंगली का निसान निसान उना चाहिए अगर इसको थेपड़ दे होगे या पूरी दाव लगा दे होगे अंगली की तब हमारे गाजर पांख उपर से गीच छोड़ जाती है इसलिए हम इसको बिल्कुल प्यार से प्यार प्यार से इसको अच्छी तरह साथ कर रहे हैं आप इसी परकार से आप अपने घर पे गाजर पांख बना सकते हो और ये वीडियो आपने पसंद आई तो इसे लाइक करें और हमारे यूटूब चैनल को सबस्क्राइब करें और हमारे यूटूब चैनल को सबस्क्राइब करें